जैसे हेल्दी खाना ज़रूरी है, उस तरह हेल्दी खाने को हेल्दी तरीके से बनाना भी ज़रूरी है। मेरी डाइटिशियन ने मुझे एडवाइस किया कि आप Air fryer ले लें, इसलिए कि ऑयल की क्वांटिटी मुझे कम रखनी है और उसके साथ मुझे हेल्दी फ़ैट्स के साथ रिप्लेस करना है, इसलिए ऑयल को मैंने बिल्कुल ही स्किप करना है ऑलमोस्ट अपनी Weight Loss Journey में। और फिर इसी दौरान मेरी एक फॉलोअर ने मुझे कमेंट किया कि आप केनवुड का Air fryer ले लें और लार्ज साइज़ में ले लें, ये आपके लिए अच्छा होगा। और मैंने उसी दिन जाके शाम में Air fryer ले लिया, अल-फ़तेह से लिया मैंने। ये इसमें डबल एक्सल साइज़ है, 5.5 लीटर है और इसमें तकरीबन 2.5 केजी फूड एक टाइम में कुक हो जाता है। मैंने इसको अल-फ़तेह स्टोर से परचेज़ किया है और अल-फ़तेह पे एयर फ्रायर्स की काफ़ी ज़्यादा वैरायटी थी। आप किसी भी नाहिद या किसी स्टोर से परचेज़ कर सकते हैं। और इस जो स्पेसिफ़िक है केनवुड का Air fryer जो मैंने लिया है, इसकी प्राइस 42,000 थी। और अल-फ़तेह की जो वेबसाइट है उस पर भी काफ़ी ज़्यादा डिस्काउंट चल रहे थे। दो उनके पास जो बड़े लार्ज साइज़ के थे उस पर डिस्काउंट्स कम थे, लेकिन आप चेक कर सकते हैं कि आपने कितना फूड एक टाइम पे कुक करना है, तो आप उसके मुताबिक क्वांटिटी एडजस्ट कर लें। एक मैं आपको मशवरा दूंगी कि हमेशा Air fryer वो लें जिसका inner cooking pan square shape हो, ताकि उसके ऊपर स्प्रेड करके आप ज़्यादा चीज़ को कुक कर सकें। राउंड में क्वांटिटी ज़रा कम आती है। इसके साथ एक रेसिपी बुक भी आई है। मैं वेट लॉस में भी इसको यूज़ करूँगी कि मैं कहाँ पे इस रेसिपीज़ को ट्राई कर सकती हूँ, और अदरवाइज़ वज़न कम होने के बाद मैं इन सब रेसिपीज़ को फ़ॉर श्योर यूज़ करूँगी। या मेरी फैमिली में कोई दावत होती है या कोई आता है तो मैं ये बनाऊँगी। वैसे मेरा अभी पिज़्ज़ा बनाने का भी ख्याल है कि मैं नेक्स्ट वीक भी पिज़्ज़ा बनाऊँ, स्पेशली या हेल्दी वर्जन ऑफ पिज़्ज़ा। और मैं आपको बताती चलूँ कि क्या इसमें Healthy Cooking होती है, तो हेल्दियर कुकिंग होती है, लेकिन अगर आप हेल्दी चीज़ बनाएंगे, let's suppose आप इसमें ब्राउनीज़ और केक्स बना रहे हैं या पिज़्ज़ास बना रहे हैं और समोसे एयर फ्राई कर रहे हैं, तो ऑब्वियसली ये इटसेल्फ हेल्दी नहीं है, इसलिए कि इसमें मैदा यूज़ हुआ है। तो आप ये एक्सपेक्ट नहीं कर सकते कि ये हेल्दी है या नहीं। हाँ, आपने ये भी कंसीडर करना है कि आपने कौन सी चीज़ इसमें बनानी है। हेल्दी फूड हेल्दियर तरीके से बनता है। ये इसका मेन कुकिंग पैन है और वाइट में लेने की वजह ये थी कि मेरे पास सारी जितनी भी बाकी इलेक्ट्रॉनिक्स हैं वो भी वाइट में हैं, मेरे पास बर्तन भी वाइट में होते हैं, इसलिए मुझे दिल चाहता है कि मेरे पास हर चीज़ वाइट पे हो। इसके साथ इस तरह का अडॉप्टर आता है। कोशिश करें कि Air fryer को ऐसी जगह पे रखें जहाँ पे आपकी इलेक्ट्रिसिटी सप्लाई स्ट्रॉन्ग हो, आपके पास कोई कनेक्शन में गड़बड़ ना हो, इसलिए मैंने इसको बाहर यूज़ किया। मुझे इसका लाइनर नहीं मिला, इसलिए मैं बटर पेपर यूज़ कर रही हूँ। और बटर पेपर यूज़ करने का ये तरीका है कि आप इसकी नेट वाली जो है बास्केट उसको उठा के इसके नीचे Air fryer की जो पैन है उसके साथ इसको एडजस्ट कर दें बटर पेपर को, और इसके ऊपर दूसरा वाला एडजस्ट करें, तो फिर जितना भी ऑयल होगा एक्सेस ऑयल वो नीचे आ जाएगा। मैंने जो फर्स्ट रेसिपी ट्राई की Air fryer में वो फ़िश थी।
ये मैंने फ़िश के स्मॉल स्मॉल फिलेट्स बनवा लिए थे और इसके मैंने ये कोशिश की है कि ये बहुत थिन स्लाइसेस रहें ताकि प्रॉपरली कुक हो जाए। और मैं फ़र्स्ट टाइम बना रही थी इसको मैरिनेट करने के लिए ये मैंने मसाला लिया है जिसमें सूखा धनिया, अजवाइन, मिर्च, चिली फ्लेक्स, अदरक, लहसुन और थोड़ा सा बेसन शामिल है। इन सबको मैं ग्राइंड करके इसमें थोड़ा सा बेसन भी एडेड है। और अगर यही रेसिपी आप नॉर्मल तरीके से जैसा फ़िश फ्राई करते हैं उस तरह फ्राई करनी हो तब भी उसके लिए अच्छा है। ये मैंने मसाला स्पेशली इसलिए लिया था कि ये जो मसाला है ये मेरा सर्वेंट बाकी फ़िश को फ्राई करने के लिए भी यूज़ करता है, तो मैंने सोचा कि इसको Air fryer में करके देखते हैं कि ये कैसा बनेगा, इसलिए कि हिंट ऑफ जो बेसन है उससे ये बहुत ही क्रिस्पी किस्म की बनती है। इसको मैंने फ़ौरन से मैरिनेट करके ही कुक करना था, इसलिए कि मेरे डाइट प्लान में ये इंक्लूडेड है लंच में, और मैंने इसको एडजस्ट कर लिया। आ, मैं जितने चाहे फ़िश खा सकती हूँ अभी फ़िलहाल, लेकिन तीन या चार पीसेस काफ़ी होते हैं। बड़ा प्यारा सा है ये वाइट कलर का, और आपको इसको यूज़ करने के डिफरेंट तरीके मिल जाएंगे। वैसे आपको ये प्रॉपरली गाइड भी कर देते हैं जहाँ से आप परचेज़ करें। ऑब्वियसली कोई भी इलेक्ट्रॉनिक्स लें तो अपने किसी भी मार्केट में उसको चेक करवा के लें। कोशिश करें कि ऑनलाइन ना लें, इसलिए कि बाद में मसले बनते हैं और वारंटी का भी इशू आता है। तो ऐसी चीज़ों के लिए जिन्होंने लॉन्ग टर्म पे चलना होता है उनके लिए इन स्टोर शॉपिंग मेरे ख्याल में सबसे ज़्यादा बेहतर होती है कि आप प्रॉपरली चेक करके लें। एयर फ्राई के ऊपर ही डिफरेंट ऑप्शंस दिए हुए हैं कि फ़िश, चिकन, मीट, पोटैटो, अगर आपने वेजीज़ कुछ भी करना हो इसमें कुक तो आप वो बटन प्रेस कर सकते हैं, तो ऑटोमेटिकली आपके पास टाइमर आ जाएगा और जितना टेम्परेचर उसको चाहिए होता है। फ़िश के लिए इन्होंने 15 टू 20 मिनट सजेस्ट किए हैं 160 डिग्रीज़ पे, और मैंने इसको अपने प्लांट्स के पास रखा है कहीं प्लांट्स ही कुक ना हो जाए। <laughs> मैं किचन में इलेक्ट्रिसिटी सप्लाई के लिए भी डाउटफुल थी, इसलिए मैंने इसको बाहर रख दिया। और फ़र्स्ट टाइम चूँकि कुक कर रही थी इसलिए मुझे ये नहीं था आइडिया कि इसने किस तरह ऑपरेट करना है, मैंने किसी को कभी देखा भी नहीं है। लेकिन मैंने इसको टेन मिनट्स लगा के इसकी साइड्स को चेंज कर लिया। आप भी इसको पॉज करके इसको चेंज कर लें साइड्स को। कभी भी जितना भी टाइम है आप उसको फुल ही इस तरह कुक ना करें। उसके बाद मैंने फाइव मिनट्स इसको दोबारा से रखा और 160 डिग्री सेंटीग्रेड पे, और जब ये टाइम हो गया तो मैं देखना चाह रही हूँ कि ये कैसा बना है। बाय the way मेरे डाइट प्लान में इसके साथ वेजीज़ भी हैं, लेकिन वो मैंने फ़िश के साथ ही ऐड नहीं की, इसलिए कि मैं देखना चाह रही थी कि अदरवाइज़ अगर सिर्फ वेजीज़ कुक करनी हो बग़ैर ऑयल के उनको, तो उनको कितना टाइम लगेगा। इसलिए मैंने सिर्फ फ़िश को अभी करने दिया कि मैं इसको देख लेती हूँ कि ये कितना टाइम लेता है। फ़िश को 15 मिनट्स के लिए मैंने लगाया और fish 15 to 20 minutes का इन्होंने टाइम दिया हुआ है। अगर आप इसमें ज़्यादा क्वांटिटी ऐड इन करते हैं तो ऑब्वियसली ये ज़्यादा टाइम भी ले सकती है अगर आपने फ़िश फिलेट्स को एक दूसरे के ऊपर रखा हुआ है। अदरवाइज़ 15 मिनट्स आर परफेक्ट। और ये इसके बाद हैं रिज़ल्ट्स। इनको मैंने एक दफ़ा पलटा दिया था पॉज करके, और लुक एट दिस।
I really am impressed इसलिए कि डीप फ्राइंग में इस तरह का कलर आता है और बाकी सारा कुछ, लेकिन ये इंतहाई क्रिस्पी बने। मैं आगे आपको वीडियो में दिखाती हूँ। उसके बाद मैंने वेजीज़ को करना था सौटे, मैंने इनको स्टीम नहीं किया और मैं इनको देखना चाह रही थी कि इनको कितना टाइम लगता है। मैंने वेजीज़ को 120 सेंटीग्रेड पे पहले सोचा कि 5 मिनट्स के लिए कुक करते हैं, इसलिए कि मुझे अंदाज़ा नहीं था कि ये कितना टाइम लेगा। और बिल्कुल मैंने उनके साथ कोई ऑयल नहीं टच किया। मैंने कुछ भी लाइक एक आप कहते हैं कि आप कुछ ना कुछ ऑयल यूज़ करें उसमें सौटे करते हुए या आप उसको मैरिनेट करते हुए, लेकिन ना तो मैंने फ़िश में ऑयल यूज़ किया है, ना ही मैंने वेजीज़ को टॉस किया है ऑयल के साथ। मतलब एक कतरा भी ऑयल यूज़ नहीं किया। मैं देखना चाह रही थी कि बग़ैर एक ड्रॉप भी ऑयल का यूज़ किए हुए ये इसका कैसा टेस्ट आता है। मैंने फाइव मिनट्स के लिए वेजीज़ को लगाया, लेकिन फाइव मिनट्स में ये प्रॉपरली कुक नहीं हुई हुई थी। मैंने इनको निकाल के चेक किया तो ये इस तरह की कुछ सूरत हाल थी, ये बिल्कुल फ्रेश ही लग रही थी और बिल्कुल कुक नहीं हुई थी। तो फिर मैंने इनको दोबारा से टाइमर सेट करके फाइव मिनट्स के लिए 180 डिग्री सेंटीग्रेड पे रख दिया, इसलिए कि मेरा भी फ़र्स्ट एक्सपीरियंस था और मैं देखना चाह रही थी कि ये कैसे कैसे होता है procedure. I was quite excited by the way, इसलिए कि मैंने कभी इसको यूज़ नहीं किया और ना ही मेरी फैमिली में किसी और ने यूज़ किया है, मैंने किसी को देखा नहीं है। बाकी टोस्टर अवन और इस तरह की चीज़ें तो सबके घरों में होती हैं, लेकिन air fryer चूँकि लेटेस्ट टेक्नोलॉजी है, फ़िलिप्स ने डेवलप की है और फ़िलिप्स की बहुत से यहाँ पे air fryer भी हैं, लेकिन मुझे केनवुड का ही वाइट कलर में नज़र आया। अगर मुझे फ़िलिप्स का वाइट में नज़र आता तो मैं फ़िलिप्स का ले लेती, लेकिन केनवुड का था और स्पेशली ये जो 5.5 लीटर था ये मुझे अच्छा लगा था कि ये सबसे लार्जेस्ट अवेलेबल है। और ये फ़ाइनल हो गई लुक इसकी, वेजीज़ भी हो गई प्रॉपरली कुक और फ़िश भी इंतहाई क्रिस्पी फ़िश बनी है, देखने में बहुत अच्छी है और मीडियम स्पाइसेस के साथ मैंने रखी है, बहुत हेल्दी तरीके से बनाई है और मैंने इसमें कोई एक्स्ट्रा एक ड्रॉप भी ऑयल का यूज़ नहीं किया। और मेरी डाइट का हिस्सा है फ़िश, इसलिए मैं जितनी चाहे वैसे क्वांटिटी खा सकती हूँ because nowadays I am doing some hardcore weight training और उसके लिए आपको ऑब्वियसली ओमेगा थ्री भी चाहिए, गुड फैट्स भी चाहिए आपके मसल्स बिल्ड करने के लिए और आपके मसल्स को रिपेयर करने के लिए भी। फ़िश बहुत अच्छी कुक हुई थी, that's the best recipe I had. और साथ वेजीज़ को भी टेस्ट किया तो वेजीज़ भी सॉफ्ट हो चुकी थी, थोड़ी सी क्रंची थी। मुझे बहुत सॉगी फूड नहीं पसंद, इसलिए मैंने इनको पहले स्टीम नहीं किया। अदरवाइज़ अगर आप स्टीम करेंगे तो कम टाइम में भी हो जाएंगी। But I am a lazy active person और मुझे एक काम को एक ही वक्त में करना पसंद है। नेक्स्ट टाइम जब मैं फ़िश फ्राई करूँगी तो मैं उसके साथ ही वेजीज़ को भी ऐड कर दूँगी। It's the easiest way to cook I guess, इसलिए कि जहाँ पे मैं बहरिया टाउन में रहती हूँ वहाँ पे भी सर्दियों में दस बजे के बाद गैस नहीं होती और अगर गैस ना हो तो मतलब कुछ भी कुक नहीं हो सकता है। मैं अपनी डाइट प्लान में बहुत सी इस तरह की रेसिपी इंक्लूड करवाऊंगी जो कि air fryer के थ्रू बनती हों। वैसे मैंने चिकन भी ट्राई किया और उसका टेस्ट बिल्कुल चिकन टिक्का की तरह था।